कैसे आप तभी लोग और एक बार फिल्ट आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चनल अलफा इंसिट्यूट में पुच्छो आज की क्लास में मैं आप सभी के लिए लेकि आई हूं जो आपके बोड एक्जाम में यानि कि तीस ऐसे ऑप्जक्टी कोशन है जो आपके यानि कि जो आपका जीवों में जरनवाला शेप्टर से लेके और आपका जो वंसा गतिता विवीद्दा का सिधान जो मंडल्स लाओ है उस्ते लेटिर पांस पांस शेप्टर से तीस अबजक्टी कोशन है जो कि आपके बोड एक्जाम में बार-बार चांस होते हैं पूछ अच्छा से अच्छा बनाना चाहते हैं तो यहां पर उन बच्चों के लिए एक बहतर मौका है जिसों लगता है कि मैंने तो अभी कुछ पढ़ा ही नहीं है और अब क्या करना है आपको कहीं भी भी टेकनीक जरूवत नहीं है क्योंकि अब आपके पास जादा टाइम नहीं की जरूवत है तो जो भी बच्चे चुक है आप भी अपने की त्यारी को बहतरी अच्छा से अच्छा बनाने चाहते हैं तो यहां पर उन सभी बच्चों के लिए सिखर बैस 2.0 इस्टार्ट किया जा रहा है जिसमें आपको जिसमें आपको जो तयारी होगी वह जीरो क्या मिलेंगे बच्चे डेली लाइप क्लासे बिलेंगी आपके दस से बाराइं गटे की लाइप क्लासे लाइव डाउ डाउट क्लासे रहते हैं और अब प्रफ़शन. घैस पेपर पिछले पांच साल का पेपर आपको इस बैसमें सॉल्व करवा जाएका जाएगा वह वह सब्सक्राइब करने के लिए आपको डाउनलोड करना होगा और अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप इस नमर पर 930 5703 75 इस नमर पर कॉल करकी भी जनकारी ले सकते हैं तो चलिए क्लास के और बढ़ते हैं और चाहती हूं कि बहुत सारे बच्चों का यह कोशन होता है कि विहार बोड के लिए क्या यूपी बोड के लिए जारकन देखो बिटा आपका कोई भी बोड हो जहां पर आपका अंस्याटी का स्लेबस है तो वहां पर यह सारी चीज़े काम आएंगी तो अपने मन से भ्रांती बिल्कुल हटा तो तो क्लास के और चलो एक पहला क्या है कि निल्खित में से कौन सा भाग पुष्प की नर्जननन अंग का प्रतिनिधितों करता है यानि की इनम्हें आपता है कि कॉन्हें ऐसा भाग जो चार आपषण आपके दीए तो इनमें ड़्यटी करता है पुश्व का यापराग करता है तो आपको पता है कि पुष्प की जो भाग होते हैं मुख्य दो भाग होते हैं एक होता है पुमंग की इस्ट्रक्चर के बात करोगे तो कुछ ऐसे करके आपकी होते है यानि इस पुमंग की दो बलते हैं अग्लिस से तो पुतन्तु और इंगले से बोलते हो फिलामेंट ठीके और लिटा आपके क्या होते हैं पराच कोश क्या थे पराच को बच्च कि आप वो इंगलिस में था बोलते हो एंधर दैसे कि अंधर होते हैं पराग निकि फौलीं ग्रेन होते हैं यानि कि हिंदी में पराग कड वोलते एंसर पुरुष कि नर्जननांक का प्रतिनिदित्व करता है तो आपसर नम्मर यह कि इसमें आपके क्या हो जाएंगे क्लियर नेक्स्ट कोश्चन देखो सेकन्ट गॉस्टन नेवेटा कि 112 लगों बिजाड़ों के निर्माड हेतु लगों बिजाड़ों मात्र कोश्का में कितनी अर्द सुत्री विभाजन होंगी यहां पर आपसी क्या पूछ रहा है कि 112 यान 112 होगा या 224 होगा आपको पता है कि जब लगू-बिचाड़ो-जरन की मैंने आपको प्रोसेस पढ़ाया था जो भी बच्चा नहीं पढ़ाओगा वो इसका पूरा वनसाड देख लेगा लगू-बिचाड़ो-जरन की स्क्रिया में आप क्या देखते हो कि जो पराकोस होता ह अब इस पराकोस का बटाई जब आप क्या करते हो सेक्षन कट करते हो ठीक है जब हम क्या करते हैं तो इस पराकोस के इंदर हमें कुछ दिखाई देते हैं क्या दिखाई देती है इतनी चार लगो-बिचाड़ो-धानी दिखाई देते हैं इन चार लगो-बिचाड़ो-धा यानिegona को किया होता है यह होती है और शुत्री विभाजन के द्वारा Bak यहां पर माईक्रेश का निर्मार होता है छार लगोवभाजन की निर्मार होती है कि चीछ कोई चीज पढ़ाई है तो इसमें अगर आप इसके काउंट करेंगे जब एक बार यानि कि एक बार अर्दुसुत्री विभाजन से चार बन रहे हैं तो इसमें कितने होगी थी बटा इसका राइट एंसर कितना हो जाएगा 28 हो जाएगा यानि कि देखो आप आप कहा देखते हो जंतों में कोई भी परागड़गी की जिक्रियाक जरूतनी होती लेकिन पादप ऐसा है यानि कि आपके जिमिनोस पर्म हो गया इनमें इसे माधिम की जरूरत होती है तो आप कहा देखते हो नीबू है या इनमें से कोई नहीं है या मटर है क्या मटर को पॉलनेशन करने के लिए क्या वाटर चाहिए या हाइड्रेला को पॉलनेशन यानि परागड करने के लिए पाटर चाहिए या नीबू को चाहिए इसको चाहिए बटा जल्दी से बता हो जल्दी से बता हो किसको चाहिए तो आपको पता है कि नीबू हो गया आपका मटर हो गया इसको पॉलनेशन की करिया करने के लिए वाटर ने चाहिए लेकिन पॉलनेशन कर देखो दोरा निशेचन होता है जो डबल होता है कि मतलब यह एक ही माधाश चरीर के अंदर दो बार होती है कि यह कोई इस तरिकेशर वाला पार्ट से अब इसके उपर क्या इसका क्योंकि जो इसका बढ़तिकागर होता है फिर आगे से तोड़े से स्टाइलिस होती और इस आगे जाके चोड़ा और फुला भाग बन जाता है तो आपको पता है कि इस पर हमने क्या बोला इसको बोल देते अब ते आप आपको पता है यह परआगड़ की क्रिया होई ठीके परागड़ की किरिया मानड़ों किसी कीट की द्वारा कोई क्या है कीट है अब इस कीट के द्वारा क्या हुआ परागड की क्या हुई किरिया हुई इस कीट की द्वारा क्या हुई परागड की क्रिया अब इस कीट ने क्या किया किया किसी प्लांट पे बैठा है और बैठने के बाद एक क्या किया अपने परागड को कहा लेकी गया इस स्टिग सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो इस तद्रे की सरशना होती है यानि कि इस वाली को बोलते हैं इंटाइन बोलते हैं बहुता है यहां पर चोटी चोटी पूर पाय जातां यानगी कि जर्म पूर पूरनी sun झानय मैं उद्शीद sód और इसदंधर बहुत है और इसे लुष होता है जननकोष सब्सक więc में द्रमाद करते जब उपराकड काशब्लżej करना कर देते हैं जाएसे यह क्या करेंगे अंकर करना ही चार्ट इनों निसका क्या क्या रहता है क्या करते हैं और है अब जैसे यहां पर इनकी जो करने क्या बना दिया और इनकी जो जरन कोषका थी उन्हें नेने क्या क्या कर दिया दो में गाइमिट का फॉर्मेशन कर दिया यानि यहां पर बीच में सेंटरल नुकलेस होती है तो एक बार क्या करता है अंड़कोशका से और दोसरा में जो होता हुँ से प्रुवेकेंद्रक से यह आपके डबल ट्रिक शले या डबल फटिलाइजेशन बोले जाती है तो यहां पर आपसे पोच्छलाए कि डबल यहां कि आपसा नमर आपके स्ती राइट एंसर होंगे कि आवरत बीजी पादवा में यह आपने द्यान देनी है प्लावर लगते हैं और वहीा जिम्नो स्वाता में पुस्व पिहीं होते यानी कि फ्लावर की की होते हैं यह पुसमें भी मेल और फिमेल दोनों हैं लेकिन फ्लावर का अभावा होता है आप क्या देखते हो जिमनोज पॉल्ड अंजयो पड़ाओ कि इस पड़ा होगा तुसमें और आपके क्या हो जाएंगी सी राइट एंसर हो जाएंगे एसे कौन सा एक अभाशिव फल नहीं है इसमें आपसे आप सरा है अगा चोंट है तो आपको पता है कि अभसी फॉल मुच्छ म कहते हैं कि एसे फन जिसका निर्माद किस से हो तो रह अज पासब्स होता है जिसका निर्माद किस से होगा पॉसस पासब्स त यहां रागर зовут olika फाइरंग से ठीज़़िए चिह कोई अगर मिल्स बना लो पुसपास्तलर पुज़े आपके रंग आप Woo Punk depमstone यानि इसका जो लोुता और में कि बाता डल यहां पुसपशे होता अब सिकंभी हमेशा क्या होते हैं रंग और अलगी होने की आ शाइथ किन ने होने कि यहां पुसप पुसपशे होते तुंकीश्चर होते हैं एक होता है फ्लावर्स होंगे इसे फ्लावर्स प्रिजेंट होते आपको जोगी थीडियन प्रिजेंट उसके साहठ बीच में आप क्या देखते हो अब आप क्या देखते हो कि जब इन्न में डबल फटेलाइजीसन हुआ तो दियोनीसेचन की के द्वारा क्या होगा पिछा कि जब इन्न में की क्रिया हो गई निसेचन के बाद यहां पे जब जाइगोट बना भुड बना तो यह भुड किसमें चेंज हो जाता है और यह वरी पुस्पासन जड़ जाते हैं जिनके निर्माड विसका थैलमस होता है जो पुस्पासन नहीं होता है और सेब में होता है ठीक है अकुरोट में होता है नहीं होता है अप़सप कर अभाइब से नहीं होता है जो कि बिजनी और से पूटन साइवाल का ढाइका है साइवाल का जो देख न्यक्तर ह отно किसी सूचक को बताता है कि आपके नक्स चिपान के बाहर होने वाले निश्टेचन को क्या कहते हैं यानि कि ऐसे फॉट्य लाइजेशन ने क्रिया अब बैटा देखो यहां पे जो फॉटी लाइजेशन वह गां कि यहां पर लाइजेशन का मतलब होता है क्रिया जिसकेश में नर्यगमक और हिनल जरूरी नहीं कि सारे में पाया जा रहे हैं यारे कि कुछ ऐसेए भी जीव है जिसमें external यानि कि आंत्रिक निसेचन पाया जाता है और कुछ ऐसे जी होते जिसमें बाहे निसेचन पाया जाता है अब आंत्रिक का मतलब होता है कि जो आत्रिक में मादल सरीर के अंदर होता है और बाहर सरीर के बाहर होने वाले निसेचन को बोलते हैं इन वीवो होता है दोनों होता है या इनमेंस सिक कोई नहीं है तो कौन सा ऐसा फ़र्टिलाइजेसन है जो सरीर के बाहर होता है तो यह तक्निक आती है आपके ज्याप्रदावगी के अंतर्गत किसके अंतरगत ए आर्टी के अंतरगत आती है यानि कि इस तक्निक का यूज उस महिला के लिए किया जाता है जिसमें क्या होती होती है यानि कि बंदता होती है उसमें कोई ने कहीं कहीं ने कहीं ऐसे दिक्कत होती है जिसके कारण वो अपने मतलब का जो कपल्स होते हैं जो द वातावड हमारे शरीर के अंदर दिया जाता है से महातावड सरीर के बाहर यानि की लैब में क्रिया कराये जाती है इस प्रकार की जो क्रिया होता है इसको बोलते हैं इन्ड विट्रो फर्टिलाइजेशन हिंदी भी बोलते हैं श्वापात्री निसेचन तो इसमें आपका अप्सन नंबर क्या हो जाएगा यह राइट एंसर हो जाएगा कि श्वापात्री निसेचन सरशना है क्या होता है इसको पता है बहुत अच्छी बाद इसको नहीं पता है ठीक है इसका मतलब होता है यहां इसमें आपके आप्सन नमर क्या हो जाएंगे कैसे हो जाएंगे क्योंकि जब आप क्या देखते हो निसेचन की जैसे आपने क्रिया देखी निसेचन की क्रिया में क्या होता है अंडाडू का ठीक है अंडाडू का क्या होता है सुक्राडू से मिलन होता है ठीक है दोनों क्या करते हैं एक साथ होती है यहां पर यहां कमेंट भी कर सकता थाथ है लृड नाइक संतत्ति हो रहा रहे है निर्माट हो रहे है ठीक है पाके जो भी डाउट है उसको पूर सकते हो कमेंट भी कर सकते हो कहां डाउट है कहां पर नहीं है नेक्ष एक स्वस्त महिला की पूरी जिवनकाल में उत्पन कुल अंडों की संख्या होती है यानि कि क्या है हेल्थी महिला है एक स्वस्त महिला है और इसके पूरी लाइफ साइकल कितने ही कितने एक का निरुमार करती आपको पता है की यह जो पम हिला का महिला होता है कि दो यहां पर इनके पास दो ओवरी होती है इस बीटा क्या होता है अंडाडू का निर्माड होता है तो यहां पर पूछ राएक एक स्वस्त महिला है एक पूरी तरीकिस उसको कोई दिक्कत नहीं है अपका एंसर क्या हो जाएगा 4000 जो महिला होती है कोई लड़की होती है वह किसोरा अवस्ता देखो आपका आप लगलतू को किस्वार ढर्ग तरना मुआ है किक्स ऑप लगा अवस्ता है तो बिटा एक जो पुरुस होता है ठीक एक लड़का जो होता उसमें जो किसोर आवस्ता हो स्टार्ट होती है उसको जब 13 से 14 वर्स केज में आएगा 14 सपन्द क्योंकि सब में एक टाइम निधा इतनी है सारी चीज हमारे खान पान पर डिपेंड करती है ठीक है लेकिन क्या हो सब्सक्राइब करती नंटा तथा सेंड्र है यान नि की सऊंखन का सयोजन है या इन मेसे कोई से तो निसीचन क्या होता है निसेचन क्या होता है तो आपको mauस नमर क्यह बाचा फाट हो जाएगा अनडा तथा नहर्योंक्राईस का प्लांट्स में क्या करती है जोणों को फ्यूस होने के लिए संब्सकित एक स्टेक्पंटरी नूकलिस को मिलने के लिए क्या करती कि रास्ता परदान करती कुछ सायन को छोड़ती तो आफ सनों में इस में चंप्षायन को रीक्त हो जाएंगे नेक्ट Стक दोलूंड को ौस सठ देना है लिंग का निधार्ण करना है लिया मैं ही भुड़ पोस का क्या आर्थ है बताईए किसी बच्ची को पता है कि भुड़ पोस का क्या आर्थ होता है बताईए भुड़ पोस का जो आर्थ होता है ठीक है इचे त्वेंसर क्या हो जाएगा प्रोंकर देना क्योंकि जो प्रोंकर को इसका निरमाण होता है इक यह प्रण को कितने क्रोमोजोम होते हैं यह होते हैं यह होते हैं यह रह्त कि यहापका प्रुड़ पोस्ट का मतलब क्या हो जाएगा यह आपका भूड़ पोस्ट ने आपके प्रुड़ प्रति मुखी कोशका जिसको बोलते हैं एंटिपोडल से इन में जब एक मेल गामिट याने कि यन यह जब एक मेल गामिट बनती तो क्या हो जाती है 2N हो जाते हैं तो यहां पर जो आपसर हो जाएगा आपका 3N हो जाएगा कि भुड़ कोस में कितने क्रोमोजोम होते हैं साटोली कोस का है बृषण में पर जाते हैं अन्डासर किसमें पर जाती है आप क्या देखते हो जब सक्षन कट करते हैं जब आपने क्या करोगे एक ब्रिशड का क्या करोगे सक्षन कट करोगे तब इस ब्रिशड में आपको देखने को क्या-क्या मिलेंगे इस ब्रिशड में बच्चे आपको मिलेंगे यहां पर होती है यहां पर होती है ब्रिशड पालिका क्या होंगी ब्रिशड पालिका होती है क्या होंगे ब्रिशड पालिका इस ब्रिशड पालिका के अंदर होती है सुक्र जिनक नलिका और इनकी संख्या जो होती है एक से तीन होती है तो प्रतेक ब्रिशड पालिका में एक दो एक सो तीन क्या होंगी स्क्रनलिका अब देखों यह आपके क्या होती हैं ब्रिषड पालिका ब्रिषण पालिका ठीक है अभी इस ब्रिषण पालिका के अंदर होती है सुक्र जनक नलिका तुक्र जनक नलिका ठीके ये सुक्रजनक जोनलिका होती है ये होती है दो प्रकार के दो प्रकार कौन कौन सा एक होती है बटा दो प्रकार यहां देखलो दो प्रकार होती है एक होती है नर्म जर्म कोश्का ठीके नर्म जर्म सेल और एक होती है सटोली कोश्का क्या हूंगी坐 바ure-ら प्रिशन निर्व जर्व सेल के द्वारा जो मेल गयमिट का निरमाद करेगा तो सस्यन को पिषण ठोञे इसको पॉर्ट्ष्ण प्रिशन प्रें गए çıkar कि थी तो कहाँ पाए जाते हैं ब्रिशनолж नर हार्मोन्स की उत्पत्ति कहां से होती है अब यहां पर जो मेल हार्मोन्स जो मेल हार्मोन्स है इसकी उत्पत्ति कहां से होती है कहां से होती है लेबर में होती है अंड कोस में होती है किड्नी में होती है फेपडा में होती है तो आपसन क्या हो जाएगा अंड कोश में होती ठीक है क्योंकि जो अंडा से हो गया ठीक है अगर सुष्प्र जन्संक्या परडाम्ट क्या होता है आयों में कमी होती है जमीन में कमी होती खनिस्पदार्थ में कमी होती है या उप्रोक्त सभी तो जनसंख्या बृधि का दुष्पडाम क्या होते हैं यानि कि जो जनसंख्या हमारी population इस Eptor No.4 का कोश्टन है यह मारे पॉपलेशन इतनी जादा बड़े इतनी जादा बड़े की नाम नहीं ले रही है कि इसके क्या हमारे बढ़ेंगे सब्सक्राइब यानि कि option number D क्या हो जाएंगे सई हो जाएंगे आप कैसे देखो क्योंकि ज़स्थल पर हम रह रहे हैं हमारी अर्थ बढ़ नहीं रही है हमारी जनसंख्या बढ़ यह तो जब धेर सारी संख्या होगी वहां पर रहने की क्या हो जाएगे कमी हो जाएगी जब रहने वालों की क 40-50-60-70 जितने जेनिये चाहिए वो कम एज में ही क्या हो जाएंगे मल जाएंगे दिसारी सके दुस्थ्रभाव होते हैं कि I am में भी कमी होगी साथ यहां परने घ्षनीस्पदार्थों में में होगी और जमीन में आउनग's कान गयोन संचारित रोग है खसरा लि再घ करनोरिया है यह उसिए toolbox के द्वारा लागिक संपर के द्वारा एक ब्यक्तिंसे दोसरे ड्यक्ति में संचारित क्षिब आंगिक संपर दारा एक से दूसरे बैंटी में आप सतर नमर क्या हो जाÝए इस में कि पहचान नहीं कर पाता अगर कोई भी ब्यक्ति है कोई भी बंदा है वह कर ब्लाइडनेज से ग्रसीत है तो पहचान नहीं कर पाता है किसकी पहचान नहीं कर पाता है लाल तथा पिले रंग का या लाल तथा हरे रंग को या हरा तथा नीले रंग को या किसी भी रंग को या आपके लिंग सहलग में बिमारी होती वनसागती बिमारी होती है एक पेड़ी से दूसरी पेड़ी में क्या होती है संच्रीत होती है यह आपके कोर्शन है चाप्टर नमर 5 के जिसने भी बैट मच्चे नहीं नहीं देख लेगा ठीक है और जिसका कहीं डाउट रहा होगा वो जो बढ़नादता होता कोई भी वैक्ति बढ़नादता रोक से घ्रसीत है तो लाल और हरी रंग में भ्यनादता उस'S qo रिलव ड्राइबर अस नहीं बनाया जाता है क्योंकि जो लाल बत्ती होती और जो हरी बत्ती होती है उसको पहचार नहीं कर पाता है जिससे क्या हो जाएगे दुरघटना होने की संभावना होती है इसलिए अगर भी कोई बंदा और नालता से ग्रिशित है उसको railway diver नहीं बनाया जाता है कि दीके चुच्व संभॉडॉड kras ka fenotypic अनुपाद क्या है संक्रड क्रास़ का जो फिनो टिपिक अनुपाद बस्याब से यह पे पूछ रहा है तो एक समंध्य दो एक होता है यह समय 1000 समयń इक होता है इंट मैं में से कोई नहीं 25 में इसको पूरी अश्ची तद्वे Stories किसे- DC प्रवे जिस बच्चे को नहीं पता वो यहां पे ध्यान दैं나े बिर फीनो टाइप मेंडल जी ने क्या-क्या दोस व्येंव संकर किमार या दbai देखते हैं लक्षड प्रारूप क्या बोलते हैं लक्षड प्रारूप लक्षड प्रारूप चीति में इनमें मौर्फोलटी का मतलब क्या हो जाएगा क्या देखेंगे वाफंदकर लौजी को देखेंगे इसे सेट को देखेंगे इसके बाहरी सरशना होता है चर्चना को देखेंगे फिनोटाइप होते हैं एक संक्राड प्रास का प्रभाविता का नियम दूसरा है आप प्रभाविता का नियम दूसरा है प्रभाविता का नियम दूसरा है वियोजन का नियम तिसरा है श्रतंत्र अभिवन का नियम तोन कौन सा प्रभाविता का नियम प्रभाविता का नियम दूसरा है वियोजन का नियम या युगमक सुधता का नियम भी बोलते हैं वियोजन का नियम और तीसरा है श्वतंत्र श्वतंत्र अप विवन का नियम तो एकल संक्रण क्रास में बच्चा क्या किया गया था दो जिनों को लिया गया था मिंडल जी ने क्या किया था इन्होंने दो जनव को लिया था देखो उन्होंने क्या किया था जो प्रभाविता का नियम होता है वो एकल संकर क्राश को फॉलो करता है यानि कि मिंडल जी ने क्या किया थे अपने प्रयोग में दो जनव को लिया था एक कैप्टल टी कैप्टल 2 ठाव थे और एक smart इसनल के बीच में क्या कर आया था किरा था तो आपको पता है क्रास कराने से पहले हम क्या बनाते गामिट बनाते हैं घ्र मैंड बनाओ गो इसनल की ये क्टपली आएगी क्या हो मारे पौधी पौधा क्या है लंबा पौधा हुआ यानि कि मिंडल जी का प्रभाविता का नियमी बताता है कि मिंडल जी ने क्या किया था दो जनब को बेप्रित यानिक लंबा पौधा लिया था और एक बौना पौधा यह पौधा आपके क्या है यह लॉंग है और यह नहीं प्रभाविता का नियम है कि जब दो जनक की बीच में संक्रट कराया जाता है तो इसमें आपने लंबे पौधे पन ने अपने क्या क्या प्रभाव को सो किया वो प्रभावी लक्षड हुआ और जिसने अपने लक्षड को सो नहीं किया उसको बोलते है अप्रभावी लक्षड तो यहां पर जो कैप्टल टी टी है यानि कि लंबे पन ने अपना क्या क्या प्रभावी यानिके इनकी जो यफण पीड़ी आई सारे बच्चे इनकी सारे संत्ति कैसे हो गए लंबे हो गए ठीके लेकिन यहां पर टी वाला जो स्माल्ट यह बॉना पौदा था इसने पर लक्षड को सो नहीं किया लेकिन फिर जब मेंडल जी ने क्या किया अपने व्यफण पीड़ संक्रत की क्रिया क्राया कुछ और भी देखने के लिए क्या मिले कि जब इसको आप क्या और पुनेत वर्ग में स्मार्टी की साथ कराओगे तो यहां पर आजाएंगे तो आपको क्या दिख रहा है कि आपने जो यह फन पीड़ी थी मेंडल जी कि उसमें सारे पौदे कैसे लंबे आए यानि कि वापने कोई भी लंबाई बौने पन को सो नहीं किया लेकिन जैसे ही वापस से मेंडल जी ने second pedi में कौन सी क्रिया करा दिख सेल पाउनेशन यानि कि स्वप रागड की क्रिया कराई तो स्वप रागड में इनको क्या मिला यानि क्या मिल आपको यहां देखो एक है और समली जी हो जाएगा एक समंध्य दो समंध्य एक इसका जीन पूछ है तो आप क्या दो कि आपको जाएंगे वह क्या हो जाएंगे ओप्सन और वी कि तीन समंद्य एक का अनुपात आता है कि जब एक संकर क्रास का हम फिनो टाइप अनुपात क्या है तो एक संकर क्रास का फिनो टाइप अनुपात होता वो तीन समंद्य का नियम देखते हो तो उसमें आप दो इख्मक को की सुदता यानि किक तो संकर क्रास वहां कि कि ग्रैक्ष मानवर मीं अनुपस्तित होते हैं या ऐसे आपके एंसर क्या हो जाएंगे कि एंटी बोड़ी जो अनुपस्थीत होते हैं यह आपसेंट होती ह्याँ आपके बीक्रेक्ट हो ठीक क्या ऊजाएंगे बी गरेक्ट एंसर और शाएंगे यानि आईसा कौन सा जो सवर्भॉमिक रख्थद्धाता का मतलब होता है कि ऐसे डिर्वर्ग अईसे ब्लड जो कि सबको अपना रख्थ दे सकते लेकिन किसी से ले नहीं सकते तो आपको पता है कि यह सब्लेगा इसको भी देगा और इसको भी देगा लेकिन जब इसको भी आवसकता होगी तो यह ना तो लेगा ना तो बी कलेगा ना तो एबी कलेगा अगर वह भी लेगा तो ब्लड ग्रूप ओ का लेगा और ब्लड लेने में देखते लिया जाता है इनमें आर्यस भी देखा जाता है प्लेट ग्रूप में आरेस फ्यक्टर जो पॉजिटिव है आये आर्यस फ्यक्तर क्या है पॉजिटिव यह निगेटीव घुकष की तो क्या होते हैं इस्ट्रोजन है यह फैस थैस्ट है या प्रोशिष्टरान निग सवरण होत Jugoda है यह पाइजाần कि आप टान हाइसरान होता है पृटर्ण syndrome हार्मों में पाई जाने हार्मों सोते हैं I słो होता है सा हर्मों से ऑनारी माष्ट्रेग्व MR करेगा कैसे करती है मेल में कि सोब जब उसकी पूझ के रिप्रोक्ट्र का निर्माण होगा यह जो मास्टे ग्लैंड होती है यह क्या करेगी हर्मों का स्रावड करेगी तो यह क्या करती हमारज करती है तो रावित होता है लिदिंक वान दोरा इस पर में दोर्या यह कोई नहीं एंड्रोजन देखो एंड्रोजन एक ऐसा हार्मोन्स है जो नर्व में पाए जाने वाले हार्मोन्स होती है तो एंड्रोजन को अगर कोई स्थावित करता हो तो लिडिंग सेल के द्वारा क्या होती है अब साल साथ आपकी सर्टोली कोसका हो द्वारा तो सर्टोली कोसका क्या करती है फशर प्रदान करने का कारे करती है अभी it यह भीत होता है तो फुरुष से संबंदीत है वैक्सेओ टोमी समन्दित्य गोलियां चैरा टोमी समन्दिति या इनमें व कुई यानि इनमें से ऐसी तकनीख है पुरुसर समन्दित्य पुरुसर में पाई जाती है कि व्यांक एह थे तुम О व bleefsJotomy पुरुसर में होती है यानि या व्यारिक्सी थे क्या होती है एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें क्या किया जाता है जिसमें क्या होता है कि क्या होती है यहां पे जो रालु का-निर्माण होगा यहीं तक रहेंगे प्रवेश्ट नहीं करेंगे तो यह आज से तक्निख है जिसमें जनसंक्या आपको रोकने का कारिकरते हैं यह जनसंख्या को कंट्रोल करने का यह आपकी क्या होते हैं इसको एक अस्थाई बीदी बीदी बाकि जितनी भी वीदिया चाहे चाहे रोध होगे जैविदिक श्रयम होगे चाहे जितनी भी आपके बीधी होती है जो यांतरिक युक्तियां हो गई ये सारी अस्थाई नहीं मानी जाती लेकिन ये दो प्रकार की ऐसी बीधी यानि की जो सलिक रिया जिसको आप ऑपरेशन बोलते हो ये क्या होती है अस्थाई बीधी मानी जाती है इसमी चाहे पुरु तो बान दिया जाएगा और महला होगी तो उसके जो अंडवाइन यानि जो ओविडक्ठ होता है उसको काट दिया जाएगा या तो बान दिया जाएगा तो आपसा नमर इसमें क्या है आपके यह करेक्ट है सहायक जनन प्रवधावग की वह तक्नीक जिसमें एक सुक्राड़ों को सीधी अंडाड़ों में अंतर सेपित याने कि इंजेक्ट कर दिया जाता है कि यानि कि चाहे कोई महिला है चाहे कोई पूरूष है उसके उंदर क्या है इन prices की लिटी की का कर रहे है समधान कर रहे है यानि महिल्हा है या तो जो महिला है वह बेबी कौ पाल नहीं सकती ईवरी में तीकथ है या वो फटिलाइजेशन को की योगी वातावर जो निसीचन के योगी वातावर नहीं दे सकती यह उसमें अंडाडू का निर्मार ही नहीं हो रहा तो यहां पर जो सहाईक जिमन पॉर्दोकी की वह तक्नीक जिसमें एक सुक्राडू को सीधे अंडाडू में अंताच शेपित कर दिया चाता है प्रकृद आपके ओपसन किनगी कि आइसी कि यह तकनीज होती है यह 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 उती कि इसके लिए पूरुस के वाट यह होती है याने कि एक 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 psychome wants लिए या तो स्पर्म काउंट कम होगा या तो इनमें जो स्पर्म काउंट कम होने के वजह से यह वीरी सेशन की जो क्रिया होती है वो नहीं के वजह से इनमें क्या होगा कि मेल की स्पर्म को डारेक्ट निकाला जाएगा और उसको डारेक्ट लैब में जो अंडारू होता है उसमें क्या किया जाएगा इंजेक्ट क्या जाएगा और इसके क्या हो जाएगा इसका रोपड होगा और इस रोपड होने के नए संतिति क्या होगा जन् एक ऐसे करिया होगी जिसमें शुक्त्राड़ों को सीधे अंडाड़ों में इंजक्त किया जाएका यानिकि प्रतिछेपित किया जाएक ठीक्त कि सद्धूर bol graaf at आपई दिवॵसंक्तक्स का अनुपात क्या होता and क्र यह बिटा इसमें उसलिए अपका यहाइट क्या होगा जाए हैं खेसे लिए तो हैं पीला घुल भीज लिया था अर फार्जूरी दार है पीला गोल बीज और हरा जुरीदार बीज हरा जुरीदार यानि कि इसमें आपको दो जीन की बंसागती दीखती है ठीक है यह क्या होगा जो गोल बीज की जीन हो गया और जुरीदार ठीक है पीला गोल बीज लिया और हरा जुरीदार बीज को बोलते हैं इनके पीच नहीं क्या कराया संक्रट कराया तो संक्रट कराने के बाद इनकी जो यफण पीढ़ी आई थी उनमें आया था कैप्टल आर स्माल आर और कैप्टल वाई और स्माल वाई इनकी यफण पीढ़ी क्या हुई थी प्राप्ट हुई थी ठीक है अब जब इनकी यफण पीढ़ी प्राप्ट हुई फिर उनने क्या किया इनकी जो यफटू पीढ़ी आई ठीक है कौन सी पीढ़ी आई जब संक्रट की कराई तो संक्रट की कराने के बाद इनके जो संदती मिली वह क्या है capital R और capital Y यानि कि इनका जो अनुपात लाश्ट में आएगा आप इसके क्राश करा को आप देख लेला इनके जो अनुपात आएंगे वह अनुपात आएंगे तीन समंदे नौ समंदे तीन समंदे एक कान पात आएगा ये क्राश कराके आप देख लेना और जिन्स बच्चों को ये क्राश कराने नहीं आता है वनसा गती वाला जो शैप्टर वनसा जो एक मराथन क्लास है उसमें पूरा डिटेल से दिया है वह उस वीडियो को जाके प्राप्त प्रारोपी अनुपात होगा ये भी मैंने आपको वहाँ पर बताय पुराइक्त किया है तो ये भी आप क्या करीगा जाके अच्छे से देख लेजेगा जितने बच्छे ने अभी क्लास को नहीं देखा होगा मैं उनकी बात करें तिन मी बटा जो आपका आएगा क्या हो जाएगा एक समंद्य दो समंद्य कानुपात आएगा अब इसमें क्या होगा देखो इनमें क्या होगा कि एक सफेद पुस्प में और एक लाल पुस्प की बीच में क्या करा जाएगा संक्ट करा जाएगा जब लाल और सफेद बीच में संक्ट की क्रिया कराएंगे तो तो यह क्या होते हैं आपके गुलाबी पुस्प वाले गुलाबास में स्वानिचेजन से प्राप्त पारवर्पी अनुपात उनका एक समंदे दो समंदे एक होता है तो यह आपने क्या करना जाके देख लेना यह भी मैंने वहां पर इदम क्लियर मनुष्ठ मैं संतान का निधार होता है माँ के गुड़ सुत्र से अडाणू के माप से या सोक्राणू के माप से या पिता कि लिग biss फादर का स्ट्रो मों होता है तुसंहां का ट्रूमोजोम होती है और ट्रूंटि त्री माता होते है और 33 23 किसके होते पिता की ठीक है 23 मेल और 23 किसके होते फिमेल के होते हैं आपको पता है कि जो 22 जोड़ा होता वो क्या होता है एक होता है और फिमेल से गहां सब्सक्राइब की महिला का 23 जोड़ा एकस ही होता है और यह यह वोलेंगी सेक्स क्रोमोजोम यानि कि यह इसा गुड़ सुत्र है यह सा क्रोमोजोम है जो लिंग निधार की प्रक्रिया को पूरा करेगा कि आने वाली संतती वह लड़का होगी या लड़की अगर अगर पूरुस ने अपने एकस क्रोमोजोम को दिया होगा तो क्या होगी लड़की होगी यहां पर नहीं कर सकता तो पूरुस में भी नहीं है कि वह अपने जब महिला का तो एक सब्सक्राइब निसेचन के लिया मैंने आपको पताई बताई हूं कि जब फटिलाइजेशन होता है जैसे वी रिसेचन के लिया होती यानिकि जो इस पर माधर सरी के अंदर छुटते हैं तो वह बहुत तीजी से फार्ष भागते हैं तो जो जो क्रोमोज मंगोली जड़ता किसकी काड़ होती है लिंग गुर सुत्रों की एकल सुत्रता या एकस्वी जोड़ी की अलिंग सुत्रों की एकल सुत्रता या लिंग गुर सुत्रता या एकस्वी जोड़ों की अलिंग सुत्रों की एकाधी सुत्रता तो जो मंगोली जड़ता होती है वो तो एकेस्वी जोड़ी के अलिंग सुत्रों की जड़ता होती है मंद बुद्धि वाले होती है जिनका पुरा विकास नहीं हो पाता Next देव खंड़ा ने एक प्रकार का का इक प्रवरधन है अलेंगिक जनन है लेंगिंग जननन है या कोई नहीं तो आप सब नमर इसमें क्या होगा और लेंगिंग जननन होता है क्योंकि जो दिव खंडन को आप बोलते हो बाइंदी फैसन एक्जामपल जैसे आपने अमीबा देखा होगा पैरयम इसे देखा होगा या कुछ ऐसे प्लांड भी होते हैं दिव खंडन का मतलब होता है यानिकि ऐसे जीव जिनकी बाड़ी दो भागों में तूट जा रही है और दोनों टुकड़ा क्या करेगा एक नए प्लांड की उत्पति करेगा और विकास होने के बाद एक नए प्लांड की क्या करता उत्ति करता है तो यह क्रिया के लाते है और इंगली सją बढोलते है तो यह तो कह goose अंटर करत इंटर्गत कि वर उसमें आप देखते हो नकोल वाले पिसपस सदार्प कि ऐसे भी बनावर तो रात में वाले पुषप कैसे होते हैं क्या है कि सब्सक्राइब कि पंशण स्ब dim sounds कि आपके छोटे साइच क्हwow होती है वही हलकी होती हैं कि जHI द्वारा हवा के द्वारा उता है तो इनके ज़ितने प्रागणी पुंप होते हैं उनके प्रागण क्या होते हैं पराकरण हर्की होते हैं कि को आकर्शित करने का कार्य करते हैं यह था गृता है जिसे होता है बिदा का फूल होता है गुलाब का फूल हो गया खालता है लुखाओने वाले पुष्प होने के वज़े से कीतु को अपनी और आकश्यत करने का कारे करते हैं कि अपने निशन की परागड की क्रिया होती है तो इसमें आपसा नमर क्या हो जाएंगे आपके राइट एंसर हो हो जाएंगे कि जो रात में खुल लेगा उगने वाले पुस्पों होते हूं कैसे होते हो चोटे हो तो बस आशी क्लास में फिर हम लोग आएंगे अगली क्लास में ऐसी नए टॉपिक के साथ जो कि आपके बूर्ड एक्जाम के लिए करने की तब तक क्या करने है कि रखे से टयार करने यह नहीं की नहीं त्यार करने और उसके साथ अभी जोंवाר dot वाय तो हुआ होना चाहता है कहीं तेयारी नहीं होगा है तो आप मारे इस सब्सक्रीं कर सकते हो कि को Chen finger सकते हो 9357173 75 अब आपको जाने की जुरूवत नहीं है आपको एक जगा ठहरें आप कहीं भी ठहर जाओ एक जगा ठहर आप अब बहुत ज्यादा टाइम नहीं रहाए ज़िए जोलाई चलने तो आप क्या कर आप ठहर जाओ ठीक है बस सभी को भाई-बाई-ठेक क्यर